Hello friends, welcome back to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि 8 से 9 महीने का वज़न जो है वो कितना होना चाहिए बॉयज़ का और गर्ल्स का। साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि 8 से 9 महीने के बच्चे जो है क्या-क्या चीज़ें करने लग जाते हैं, क्या-क्या उनकी बॉडी में चेंजेस आते हैं, क्या-क्या माइलस्टोन्स वो इस टाइम तक अचीव कर लेते हैं। और साथ ही मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें भी बताऊंगी कि अगर आपका बच्चा 8 से 9 महीने का है और वो चीज़ें नहीं कर रहा है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। 8 से 9 महीने का जब बच्चा हो जाता है तो इस एज में बच्चे जो हैं पहले के मुकाबले थोड़े एक्टिव हो जाते हैं। अगर हम उनके वज़न की बात करें तो 8 महीने के आसपास की जो लड़कियां होती हैं उनका वज़न जो है 7.2 किलो से लेकर 9.3 किलो तक हो सकता है और बॉयज़ का वज़न जो है, लड़कों का वज़न जो है 7.9 से लेकर 10.2 किलो तक हो सकता है। तो देखिए, बच्चे का वज़न जो है आप ऐसे कंपेयर मत कीजिए। पहली बात तो बच्चे का वज़न जो है अलग हो सकता है क्योंकि हर बच्चा अलग है, उनका ग्रोथ रेट अलग हो सकता है और साथ ही साथ बच्चे का जो वेट होता है वो डिपेंड करता है कि बच्चे का बर्थ टाइम पर, जन्म के टाइम पर क्या वेट था। आपने कई बार देखा होगा कि जब बच्चा जो आपका 8 से 9 महीने का हो जाता है तो अपने आसपास जो वो चीज़ें देखते हैं उनकी नकल करना शुरू कर देते हैं। तो इसीलिए ऐसा आपको ध्यान भी रखना चाहिए कि आप अपने आसपास ऐसी चीज़ें ना करें जो कि बच्चा जो है कॉपी कर ले, क्योंकि बच्चों की यही एज है जिससे वो काफ़ी चीज़ें जो है समझने लग जाते हैं। तो पहली चीज़ ये है कि बच्चा इस टाइम तक आपकी नकल करने लग जाता है। नंबर 2, इस उम्र में बच्चा जो है कुछ आवाज़ें भी निकालने लग जाता है। वो थोड़े-थोड़े वर्ड्स बोल सकता है जैसे कि बाबा या दादा। नंबर 3, इस उम्र तक बच्चे को चीज़ों की समझ होने लग जाती है। उसके आसपास जो चीज़ें, जैसे मान लीजिए बॉल है या फिर फ़ैन है या फिर कोई भी आसपास जो चीज़ें जो अक्सर यूज़ करते हैं हम, तो वो उनकी तरफ इशारा करके समझाने लग जाते हैं आपको कि मुझे ये चीज़ चाहिए। या फिर अगर किसी के पास उनको जाना है, जैसे पापा के पास जाना है, तो वो इशारे करके वो चीज़ समझाने लग जाते हैं कि मुझे वहाँ पर जाना है या फिर मुझे वो चीज़ चाहिए। इस एज में बच्चे जो है थोड़ा बहुत लुका छुपी भी खेलने लग जाते हैं। अगर आप बच्चे के आसपास जो है कहीं छुप जाते हैं, मान लीजिए सोफा पर बच्चे बैठा, आप थोड़ा पीछे छुप गए हैं, तो बच्चे को थोड़ी क्यूरियोसिटी होती है, बच्चा आपको ढूंढने की कोशिश भी करने लग जाता है। आपने ये भी देखा होगा कि 8 से 9 महीने का बच्चा जो है वो आ, नो, जैसे हम नहीं बोलते हैं या नो बोलते हैं, तो उनको ये समझ में आने लग जाता है कि इस आ, वर्ड पे हमें जो है वो चीज़ नहीं करनी है। चीज़ों को मुंह में डालना, तो 8 से 9 महीने का बच्चा जो है काफ़ी सारी चीज़ें मुंह में डालने की कोशिश करता है। वैसे तो वो मुंह में डालने वाली चीज़ें जो हैं बहुत पहले से स्टार्ट करते हैं 5 महीने के आसपास से, पर 9 महीने के आसपास क्या होता है, बच्चा काफ़ी चीज़ें खाने लग गया है, सॉलिड्स खाने लग गया है, तो उसको एक हैबिट हो जाती है और इस टाइम पर जो है बच्चे के दांत आने वाला प्रोसेस भी स्टार्ट हो जाता है। कई बच्चों को दांत आ जाते हैं इस टाइम तक, तो इसी वजह से कई बार बच्चे जो हैं हर चीज़ को मुंह में डालने लग जाते हैं। तो इस टाइम पर आपको बच्चों के आसपास थोड़ा साफ सफाई का भी ध्यान रखना है। 8 से 9 महीने के बच्चे को आप बुक्स वगैरह भी दिखा सकते हैं। बच्चे जो है काफ़ी इस टाइम पर क्यूरियस होते हैं। अगर आप उनको कलरफुल कोई भी चीज़ें दिखाते हैं, कलरफुल टॉयज़ देते हैं या बुक्स दिखाते हैं, तो बच्चे उन चीज़ों को समझने लग जाते हैं, उन्हें कुछ कुछ चीज़ें समझ में आती हैं। तो आप उनको बुक्स दिखाना स्टार्ट कर सकते हैं या फिर उनको कलर्स दिखाकर आप समझाने की कोशिश कर सकते हैं कि ये रेड कलर है या ये ऑरेंज बॉल है। नेक्स्ट चीज़ कि 9 महीने के आसपास तक बच्चा जो है बिना सहारे के अच्छे से बैठने लग जाते हैं।
देखिए, स्टार्टिंग में बच्चों की जो रीढ़ की हड्डी है वो इतनी मजबूत नहीं होती है। धीरे धीरे करके आप जो है पाँच छः महीने के आसपास सपोर्ट देकर बच्चे को बैठाना शुरू करते हैं, पर आठ से नौ महीने का बच्चा जो है अक्सर बिना सपोर्ट के बैठना शुरू कर देता है। चीज़ों को पकड़ना, आठ से नौ महीने के बच्चे की जो है ग्रिप अच्छी हो जाती है। बच्चे को जब खाने के लिए स्पून वगैरह देते हैं, चम्मच देते हैं, तो बच्चा आसानी से, मतलब बहुत अच्छे से अगर ना भी पकड़ पाए पर थोड़ा बहुत चम्मच को पकड़ना सीख जाता है, उनको गिराएगा उठाएगा पर उसकी थोड़ी ग्रिप बन जाती है। और इसके अलावा बच्चा जो है एक हाथ से दूसरे हाथ में जो है चीज़ों को पकड़ने भी लग जाता है, तो उनके हाथों की पकड़ भी जो है पहले से अब अच्छी हो जाती है। इसके अलावा सहारे के साथ भी बच्चे इस टाइम तक खड़े होने लग जाते हैं। आपने देखा होगा कि उनके आसपास अगर कोई मम्मा है, पापा हैं या फिर घर के कोई भी लोग हैं और अगर उनको उनके पास जाना है तो उनके पास आते ही वो उनकी जो है कपड़े पकड़कर या फिर बेड का सपोर्ट लेके कैसे भी करके जो है वो खड़े होने लग जाते हैं। तो एक सपोर्ट के सहारे वो खड़े होना जो है थोड़ा-थोड़ा स्टार्ट कर देते हैं इस एज तक। आठ से नौ महीने का बच्चा जो है किसी अजनबी को देखकर जो है रोने लग जाता है, चिड़चिड़ा हो जाता है, क्योंकि इस टाइम तक उन्हें समझ में आने लग गया कि ये उनके घर के लोग हैं। इस एज तक बच्चा जो है अपना नाम भी बहुत अच्छे से पहचानने लग जाता है, कोई उनका नाम लेता है तो उस पर वो रिएक्शन भी देते हैं। इस उम्र में बच्चा इशारों से अपनी बातें आपको समझाने भी लग जाता है। अगर उसे कोई चीज़ चाहिए तो इशारा करके समझा देगा कि हाँ मुझे ये चीज़ चाहिए, और अगर कोई चीज़ उसको नहीं चाहिए, उसको पसंद नहीं है, तो वो रो कर ये जता देंगे कि हाँ हमें ये चीज़ नहीं चाहिए। नौ महीने के आसपास का बच्चा जो है घुटनों के बल चलना यानी क्रॉल करना भी जो है थोड़ा-थोड़ा स्टार्ट कर देता है। अगर हम बात करें कि आठ से नौ महीने के बच्चे को कितना सोना चाहिए, तो आपका बच्चा जो है बारह से सोलह घंटे की नींद जो है इस उम्र में लेता है। कुछ ऐसी चीज़ें जानना आपके लिए ज़रूरी है कि अगर आपका बच्चा ये चीज़ें जो मैं बताने वाली हूँ वो नहीं कर रहा है तो बिना किसी देरी के आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। नंबर वन, अगर आपका बच्चा जो है बिना सपोर्ट के बैठ नहीं पा रहा है इस उम्र तक। नंबर टू, अगर आपका बच्चा बिल्कुल भी नहीं बोलता है, छोटे-छोटे वर्ड्स भी वो बिल्कुल भी नहीं बोल पाता है तो। नंबर थ्री, अगर आपके बच्चे के हाथों की पकड़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, आप कोई भी चीज़ हाथ में देते हैं तो बच्चा एकदम से छोड़ देता है तो। आपका बच्चा बुलाने पर भी अगर कोई रिएक्शन नहीं देता, आप उसका नाम पुकार रहे हैं या फिर आसपास कोई भी शोर हो रहा है पर बच्चा जो है बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं कर रहा है तो, तो भी आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यही था आज का वीडियो। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि आठ से नौ महीने का बच्चा जो है क्या-क्या चीज़ें कर सकता है और किस केस में आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। Thank you for watching.